Hello friends, welcome to A one tutor. दोस्तों, Uttarakhand subordinate service selection commission में रिवेन्यू डिपार्टमेंट में रिक्रूटमेंट निकाला गया है। ओके, जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे इसको इसका ऑफिशियल पेज है, इसको ओपन करके रखा है और यहाँ पे देख सकते हैं यह इसका ऑफिशियल रिक्रूटमेंट का पीडीएफ है। तो चलिए पूरा डिटेल में देख लेते हैं। उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में जो रिक्रूटमेंट निकाला गया है, कितने पोस्ट पे रिक्रूटमेंट निकाला गया है, अप्लाई का डेट देख लेंगे, साथ ही एप्लीकेशन फ़ी, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा और सिलेक्शन का जो होगा एलिजिबिलिटी क्वालिफिकेशन क्या होगा हम लोग देख लेंगे। तो इससे पहले यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे ग्रुप सी राजस्व उप निरीक्षक यानी कि पटवारी के पोस्ट पे 326 पोस्ट पे रिक्रूटमेंट निकाला गया है और राजस्व उप निरीक्षक यानी कि लेखपाल के लिए एक सौ सैंतालीस पोस्ट पे रिक्रूटमेंट निकाला गया है। और यहाँ पे आ, टोटल पोस्ट की आ, बात करें तो पटवारी और लेखपाल का 513 पोस्ट पे रिक्रूटमेंट निकाला गया है। ओके, अब यहाँ पे कब से आप अप्लाई कर सकते हैं, लास्ट डेट क्या होगा, आपका पेमेंट का डेट क्या होगा और आपका रिटन एग्जाम का डेट क्या होगा, ये यहाँ पे दिया गया है। जैसे कि 17 जून को विज्ञापन प्रकाशित हो गया है। ऑनलाइन आवेदन का जो डेट है यानी कि कब से आप अप्लाई कर सकते हो, तो 22 जून से आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, भर सकते हैं। जो लास्ट डेट होगा 5 अगस्त 2021 होगा और पेमेंट जो होगा इस एप्लीकेशन फॉर्म को भरने के लिए 7 अगस्त 2021 होगा। ओके, और आपका देखिए एग्ज़ाम का जो डेट यहाँ पे है नवंबर है। ओके, तो ग्रुप सी आ, सी के पोस्ट पे रिक्रूटमेंट है दोस्तों। तो आपने अभी तक देख लिया कितने पोस्ट पे और किस पोस्ट पे रिक्रूटमेंट निकाली गई है और इम्पोर्टेंट डेट्स आपने देख लिया। अब हम लोग क्वालिफिकेशन देखते हैं और एप्लीकेशन फ़ी देखते हैं कितना लगेगा। यहाँ पे फ्रेंड्स आप ये चीज़ देख सकते हैं, यहाँ पे आ, पोस्ट का कोड दिया गया है और डिपार्टमेंट का नाम दिया गया है और कैटेगरी वाइज में यहाँ पे डिवाइड कर दिया गया है कि किस पोस्ट पे कितनी रिक्रूटमेंट है, यानी कि आ, आपका जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी इस प्रकार से। ओके, यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट वाइज भी दे दिया गया है किस डिस्ट्रिक्ट में कितने पोस्ट पे, यानी कि पटवारी और यहाँ पे आ, लेखकार का जो रिक्रूटमेंट है किस डिस्ट्रिक्ट में कितना है। ओके, तो ये देख लीजिएगा आप। अब देखिए वेतनमान क्या होगा, तो उनतीस हज़ार दो सौ से लेके बिरानवे हज़ार तीन सौ तक का है। आयु सीमा देखिए इक्कीस वर्ष से लेके आपका अट्ठाईस वर्ष तक होना चाहिए। पद का स्वरूप जो है वो राजपत्रित यानी कि अस्थायी अंशदायी पेंशन युक्त, ठीक है।
शैक्षणिक अर्हता क्या होना चाहिए, तो सीधा सा दोस्तों यहाँ पे दिया गया है आपको, आपको इस पोस्ट को अप्लाई करने के लिए यानी कि पटवारी और लेखपाल के अप्लाई करने के लिए आपको ग्रेजुएट होना चाहिए। ठीक है, तो आपने देख लिया। आपका रिटन एग्जाम होगा दोस्तों, फिर आपका शारीरिक यानी कि फिजिकल भी होगा, जिसमें से पुरुष को 60 मिनट, मिनट में 7 किलोमीटर और महिला अभ्यर्थी को 35 मिनट में 3.5 किलोमीटर दौड़ना आवश्यक होगा। शारीरिक मा, आ, मानक जो है यहाँ पे आपका दिया गया है, ये आप देख लीजिएगा। अब रिटन जो एग्ज़ाम होगा वह ऑब्जेक्टिव होगा, यानी कि ओ एम आर पे आपका होगा, 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और इसके लिए आपको 2 घंटे का टाइम दिया जाएगा, जो कि हिंदी सामान्य ज्ञान, सामान्य अध्ययन यानी कि Hindi general knowledge, general studies से आपके प्रश्न पूछे जाएंगे। इसी प्रकार से आप लेखपाल का भी देख सकते हैं, वहाँ पे हमने पटवारी का देखा, फिर यहाँ पे सेम चीज़ आपको देख लेना है। इस पीडीएफ का जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। ये वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा सकते हैं। ये वीडियो पसंद आया हो दोस्तों तो अपने दोस्तों में भी शेयर करिएगा।